दोस्तों हम कोई भी financial advisor या financial expert नहीं है इस वीडियो को देखने से पहले आपको बता दे कि इस वीडियो में दे गई सारी जानकर इंटरनेट के दुरू ली गई है और यह सारी सारी हमारी person research study है इस वीडियो में sponsor content भी हो सकता है तो जो भी आप investment करें उससे पहले आपको यही सर commitment purpose clip बनाया गया है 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 हलो दोस्तों मैं हूँ प्रांचाब सभी का स्वागा करता हूँ कि टोवाइल के बिकूफ फ्रेश वीडियो के अंदर तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपने लोग बात करने वाले हैं Bitpolo cryptocurrency exchange के बारे में जानेंगे कि दोस्तों आखिर-कार यह exchange किया है क्या यह हमें फीचर्स है पर प्रोवाइट कराता है और आप किस तरीके से इस exchange पर बड़े अराम से हाँ पर ट्वीडियो के अंदर बाकि दोस्तों अगर आप Bitpolo के उपर अकाउंट को create करना चाते हैं तो करन से आपर trade होती हैं वो सारी की सारी आपर आयनार पियर के अंदर trade होती हैं तो यहां पर आपको देखने को मिलता है bank का support तो आप अपने bank में directly deposit या फिर अपने bank में directly यहां पर विड्रॉल इसी तरीके से ले सकते हैं यहां पर आपको bank के अंदर बहुत सारे options मिल जाते है चाहे फिर payment gateway हो, instant withdrawals हो या फिर आपकी जो traditional banking के आप उसको use कर सकते हैं IMPS, NFT, RTGS जो भी methods हैं वो आपको आपको आपर देखने को मिल जाते हैं तो इन methods से आप deposition और इनी methods से आप withdrawal बड़े easy तरीके से आप ले सकते हैं UI के दोस्तों बात करें तो इस exchange का UI बहुत ज़्यादा जब भी हम कभी एक exchange को choice करते हैं तो वहाँ पर security सबसे बड़ा factor निकल के आती है तो यहाँ पर security भी बहुत अच्छी मिले जहाँ पर आप 2FA को use कर सकते हैं email authentication को use कर सकते हैं और even that आप से authorized devices को ही यहाँ पर इस exchange को use कर पाएंगे तो आपको security के अंदर भी यहाँ पर कोई कम withdrawal को ले सकते हैं क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब हम address डालने जाते हैं तो कोई scanner या फिर हम कह सकते कोई भी बग जो हमारे system में अगर किसी ने install कर रहा है तो वह हमारे address को change कर सकता है तो यहाँ पर यह बहुत अच्छा feature मिलता है कि आप अगर एक बार कोई address feed कर दें तो उस पर multiple times आप यहाँ पर withdrawal को भी ले सकते हैं इस exchange के अगर दोस्तों USP की बात करी जाए तो वो है दोस्तों इसका order book जो कि एक depth order book है और साते हैं यहाँ पर tight spread spread के उपर दोस्तों मैंने एक वीडियो बना दिया है उपर आई बटर में देता हूँ आप जाके check out कर सकते हो तो आपको समझ आएगा कि आखर-कर spread क्या होता है बट अगर एक simple सी भाशन में बात करूं तो जो buyer और seller के बीच में जो पूरा gap होता है जिसमें कि exchange अपना commission मनात जाता है उसको आप एक spread केते हैं और इस exchange के अंतर आपको मिलता है tight spread यानि कि आपके जो losses के चांसे है वो बहुत जदा minimize हो जाते हैं और आपको यहाप पर एक pure value के उपर buy या sale देखने को मिलता है बाकि दोस्तों bitpolo exchange की जो supports है वह भी आप बहुत अच्छा है जो कि आपको सो फानले दोस्तों हम आच चुके हैं bitpolo cryptocurrency exchange के उपर और यह दोस्तों exchange जो है वो आपको exclusive fiat payment gateway को provide यहाँ पर कराता है INR के लिए और यहाँ पर जो भी coin list ने जैसे के bitcoin, ethereum, lightcoin, dash, usdt आप इन सभी coins को यहाँ पर INR के दूरू trade यहाँ पर कर सकते हैं इस exchange की जो features की बात करें तो मैंने already आपको सारे feature पहले ही समझा दिये हैं जहाँ पर कि आपको बहुत ज़्यदा tight spread मिलता है, high liquidity मिलती है, quick trade execution मिलता है, low सबसे ज़्यादा trading fee आपको देखने को मिलती है, robot security है जो कि आपको different levels में आपको देखने को मिल जाती है, इसका UI बहुत ज़्यदा सब सिंपल ह mobile app की बात करें, mobile app अभी तक इनका आया नहीं है, coming soon है, जो कि आपको Google Play Store और Apple Store दोनों भी यहाँ पर मिलने वाला है, तो आप इसके लिए wait कर सकते हैं, और तब तक आप website के उपर आकर यहाँ पर trade को अराम से कर पाएंगे, सबसे उपर दोस्तों आपको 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 देख आपके सामने पूरी लिस्ट आजाएगी, अगर आप cryptocurrency directly deposit करना चाते हैं, तो आप Bitcoin, Ethereum, LTC, USDT कुछ भी कर सकते हैं, मैंने हाँ पर Litecoin को deposit करा था, यहाँ पर आपको side में इसका address copy करने को मिल जाएगा, या फिर आप QR code से भी हाँ पर check कर सकते हैं, अगर आप दूसरों INR deposit करन हैं, और यहाँ पिनोट का जो time है, वो सुबह 9 से 10 बजे का है, अगर आप इस time के वीच में आपके deposit करते हैं, तो एक गंटे के अंदर आपका जो deposit है, वो आपके exchange में reflect हो जाएगा, लेकिन अगर आप उसके time के बात करते हैं, तो आपका जो transaction है, वो next है, इस exchange में आपके reflect ह हो गया है, आप wallet में जाके check कर सकते हैं, कि आपके पास अभी कितना fund है, कौन सा fund आप यहाँ पर है, और यहाँ से बाट deposit withdrawal या trade के बटन पर डारेक्ली क्लिक करके अपने fund को include यहाँ पर कर सकते हैं, यहाँ से आप withdrawal पर जाएंगे, तो withdrawal पर भी आपको सारी चीज़ देखने को मिल जाते हैं, तो आप जो भी slot में withdrawal लेना चाहते हैं, आप उसके 15-20 मिंट पहले भी withdrawal लगाएंगे, तो आपको यहाँ पर जो इंटरनेशनल स्टेंडर है, उनको भी follow आपर कर लेंगे, आपको इभी crypto हाँ से withdrawal कर सकते हैं, INR को withdrawal करना है, तो INR पर क्लिक करिए, यहाँ स setting के अंदर पहुंच जाएंगे, मैं इसको skip करता हूँ, यहाँ पर आने के बाद आपको email और KYC verify अगर आपकी है, तो आप directly यहाँ पर अपना bank account add कर सकते हैं, इस button के उपर दोस्तों क्लिक करिए, और यहाँ से आप select कर सकते हैं, saving या current account जो भी आपका account है, और उसकी information को भर के submit यहाँ पर कर सकते हैं, तो आपका bank account है, वहाँ पर add हो जाएगा, और उसके बाद जो भी आपके withdrawals हैं, या जो deposition है, आप उस account से हाँ पर कर पाएंगे, तो बस दोस्तों इतना सा काम आपको करना है, और आपका यहाँ पर सारा जो easy process है, उसके तुरूप fund यहाँ पर आ जाएगा, मैंने यहाँ पर दोस्तों LTC deposit कर रहे थे, तो आप देख सकते हो, successfully deposit हो गए थे, तीन confirmation के ऊपर, तो मुझे यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आई, और इसके बाद दोस्तों trade करने के लिए हमें जाना है, exchange के उपर, हम इसके उपर click करेंगे, तो directly हम यहाँ पर exchange exchange पर पहुँच जाएंगे, exchange में सबसे पहले दोस्तों, आप पर bitpolo का logo है, उसके जस्त नीचे आपको trading pairs मिलते हैं, जिसमें भी आप trade करना चाहते है, INR का pair है, USD का pair है, और favorite है, अगर आपको यहाँ पर coin favorite बनाते हैं, तो उसको direct लिए आप यहाँ रख सकते हैं, यहाँ प आपको side में मिलती है, order book उसी orders के लिए, इसके जस्त नीचे आपको आपको आप पर देखने को मिलता है, अगर आपकी कोई position आप अपर open या close होगी, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, rightness है कि अगर बात करें तो यहाँ पर आपको buy or sale का button देखने को मिलता है, जिससे कि आप किसी भी coin के अंदर buy or sale कर सकते हैं, इसकी बात दोस्तों यहाँ पर है order type, limit और market, अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी खुद की value को आप इंक्लूड करें, जैसे कि भी bitcoin आपको 719382 रूपीज का चल रहा है, और आप चाहते हैं कि आपको यहाँ पर 720 के आसप opportunity यहाँ पर दिखा देगा, उसके बाद आप आप 25%, 50%, 75%, 100% जो इतना भी आपको लेना है वो आप करके यहाँ से buy के बटन पर क्लिक कर सकते हैं, इसी तरह अगर आपको sale करना है तो आपको sale की tab में आना है, यहाँ से आपको select करना है limit, अगर आपने already यहाँ यहाँ पर buy कर market के इस current rate के उपर buy करना है, तो आपको इस limit की बजाए यहाँ पर select करना है market को, यहाँ से just आपको select करना है कि आप कितरा percentage अपनी जो आपके बस available balance है उसका खरीदना चाहते हैं, और वो करने के बाद आप यहाँ पर directly buy के बटन पर click कर सकते हैं, तो अब अगर मुझे यहाँ पर कुछ other coins को buy करना है, तो मैं सीधे अपने pair पर जाओंगा, जैसे कि मैं आपर buy करना चाहता हूँ USD INR को, तो मैं इसके उपर click करूँगा, यहाँ पर click करने के बाद मैं सीधे आजाओंगा buy के tab में, यहाँ पर buy के tab में आने के बाद मैं order limit में जाओंगा market पर, क्योंकि मै market की value है, उस पर buy करना चाहता हूँ, या फिर मैं किसी भी आपर seller की value पर click कर सकता हूँ, जैसे कि मानी में कोई यह seller ठीक लग रहा है, तो मैं इसके उपर आपर click करूँगा, और यहाँ से मैं 100% के उपर click कर दूँगा, चितना भी मुझे valuation लेना है, और मैं आपर buy USD पर click ले सकता हूँ, तो जैसे अगर मैं इस buyer को लेता हूँ, यहाँ से मैं total 100% लगाता हूँ, sale USDT करता हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास वापिस है, INR का balance आ जोगा है, और इसके अगर आपको order देखने हैं, तो आप directly open orders में जा सकते हैं, यहाँ से आपको order history मिलेगी, और यहाँ आप देख सकते हैं, कि आपने कौन से coin को buy या sale यहाँ पर करा है, तो आप दूस्तों आपको समझ आगा होगा है, इस exchange यूपर किस तरह buy या sale करना है, बहुत ज़्यदा easy है, easy इनका UI है, और अगर आप market को check करना चाहें, तो आप market में जा सकते हैं, जहाँ पर आपको सारे ह जो pair से वो देखने को मिल जाएंगे, उनका 24 hour change, 24 hour high low, और 24 hour का volume भी देखने को मिल जाएगा, एक्सेंज की दोस्तों बात करें तो एक्सेंज आप पे बैंगलो कनल टका में, इनका address आप दिया हुआ है, वहाँ से नंबर और support भी आपको नीचे मिल जाएगा, तो अगर आपकर से अपडेट रहा है सके, तो मैं मिलता आपस वीडियो, कोशन अंटरस्टिंग वीडियो के साथ, तब देकला, have a great day and bye-bye.